हेलो अब्रीवन मैं हूँ एडूकेट रहूल मिश्व और आज की वीडियो में हम लोगे समझने की कोशिश करेंगे कि 376 का मुकदमा लिखाने का एक नया तरीका लड़की वालों ने एजात कर लिया वो तरीका क्या है मैं आपको बताने वाला हूँ देखिए सबसे अच्छा तरीका इन लोगों ने आज की डेट में अपनाया हुआ है जो फॉल्स केस लिखाते हैं निकसेश चलाते हैं जूटे मुकदमे लोगों को लिखा कर उनसे जवरन वसूली करते हैं उन लोगों ने एक नया खेल किया हुआ है अजकल अलग अलग जिलों में वो करते चले आ र रहे हैं ठीक है तो डिटेल बात करूं उससे पहले मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नहीं है या पहली बार आ रहे हैं अभी तक आप लोगों नहीं से सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करना साथी साथ एक हमबल आप लोगों का मैच आपसम मिला आपने या मैच नहीं मिला जो कुछ भी रीजन है मैटरी मोले साइट पर आपने चैटिंग कर ली या आपके परिवार वाले दोनों परिवार वाले आपसम मिलें यह डिसीजन होता है कि लड़की आप दिखा दीजिए लड़की देख अब आप को गयार कुछ किया नहीं 376 कैसे लिख गया और 376 ड लग गया परिवार वालों का भी नाम इंप्लिकेट कर दिया जी हां इस समय एक ऐसा नेक्सिस चल रहा है जिसमें लड़की वाले जानबूच के आपके ओपर 376 की धाराओं में मुकद में लिखा रहे हैं कई कि वार ऐसा होता है आप शादी करने के लिए किसी से बातचीत चलाते हो आपकी बातचीत नहीं बनती आप टेलीफोनी कंवर्सेशन पर उससे बातचीत कर रहे होते हो कभी-कभी आप रेस्टोरेंट वगएरा खाने पीने के लिए चले जाते हो लेकिन सेक्शुल रिलेशन लड़की वाले जित पर आ जाते हैं कि लड़की हमारी तुम्हारे साथ घूम चुकी है तुम्हारे साथ रेस्टोरेंट जा चुकी है अब हम तुम्हारे उपर 376 जैसे संगीन धरावे मुकदमा लिखाएंगे और जो है डावरी प्रोविजन एक में 3x4 dp भी लगा रहे ह और 406 भी लगा रहे हैं यह सारी धराये शीशी लगा रही है ताकि आप उनके प्रेशर में आके आप शाधी कर लो आप कॉल आउप सटन पता चलता है कि लड़की मेरी मेटेरियल नहीं इसके साथ मेरा रिष्टा नहीं बन सकता है मेरी रिष्टा तोरण लेता हूँ आप अपने घर चले आते हो आपके उपर एफियार हो जाती थाने से फोन आता है कि आपके उपर 306 कि अपर लिग गई आपके परिवार वालों के उपर दहेज बांगने कि देखो CDR निकलवा लो मैं उस लोकेशन पर नहीं था लेंकि लड़की कह देगी जानबू उसके फोन लेकर रही आया था इन्होंने मेरे साथ सेक्षवल रिलेशन करना था गिल्टी माइंड था इसलिए फोन चोड़के चले आया थे तक कि CDR में लोकेशन में निकल ना आए रेस्टोरेंट नहीं जाना है होटल उसको घुमाने नहीं लेकर जाना है और जब भी लड़की देखनी है ठीक है आपको लड़की हमेशा देखने जाना है कुछ लोगों को हुआ है अधिका बतारों लड़की दो मिनट करने सब्सक्राइब कर और जैक नहीं कर सकते आपके साथ मुझा अद्श करने सब्सक्राइब लेदेखने उसके बाद पता चला ललकी कहें कि जब मुझे यह देखने आये थे 15 मिरट यह मुझे अकेले में मुझे से बात करने गए थे उसके बाद इन्हों ने मेरे साथ सेक्शुल डिलिशन्सिप गना लिया और 376 का मुकदमा लिख गया भारत देश में सबसे आसान आज की डेट में अगर कोई मुकदमा लिखाना है 376 का है कोई सबूत नहीं चाहिए आपको कुछ भी नहीं चाहिए जाइए मुझ मत धो यह खड़े हो जाइए थाने में बता दीजिए कि हमारी फाइयार है 376 की पुलिस भी लिख लेती है बिना इन्वेस्टिगेशन के साथ उसको वसूली करनी होती है यह हो सामने नहीं आपा रहा है तो यहां पर लड़की देखने जाने तो बहुत रही है इसारी बातों को ध्यान रखीये और एक दम बुरी तरीके से लाइफ आपकी हैल होना हो जली जाएगी खतम हो जाएगा सब कुछ कुछ नहीं बचेगा इसलिए एलेट रो नहीं तो लड़की देखना बहुत भारी पड़ जाएगा हमारे वकील साहब है जार लड़की ने का मैं तुमसे इशादी करूगी ध्यार नकलना क्योंकि तुम्हारे पास फॉर्चूर गाड़ी है वरना तुम में जेल विजवाद होगी वकील साब क्वेशिंग में उन्होंने मुझसे टेलीफोनी कनवर्सेशन करी कि सर मुझे क्या करना चाहिए मैंने उनको सब्सक्राइब करा कि ऐसे से करो सारी चीजें सही हो जाएंगी ठीक है लेकिन ध्यान रखो कि वह 15 में बात करने वह खतम कर देगा सब कुछ आपका 376 लिग जाएगा अकेले में बात करने तब तक नजाना जब तक उसका आपको चेहरा मूरा जब तक समझ में नहीं आ रहा लगा जा रहा है कि हमको रिजिक्ट कैसे कर दिया इसके लिए 376 लगा दिया जा रहा है कि शादी कर ली उन्होंने प्राइवेट प्लेस पर उसके बाद लड़के के साथ 1.5-2 साल रहे गई उसके बाद भी उनके ओपर 376 और पॉसकों में फायार लिखा जा रही है ऐसा ही क्या हो रहा है कि उनके ओपर 376 लिए विचारे भागे भागे ऐसी कंडिशन भी निकल के आ रही है तो लड़की देखना है तो उसकी कौलिफिकेशन पहले चेक करा लो उसकी मार्क शीट की वैलेडिटी चेक करा लो कि वैलिड है कि नहीं है उसने जो पढ़ाई बताई है या नहीं पढ़ी या जूट बोल रही पहले क्लिरिफाई कर लो उसके बाद ही देखने जाओ बात में देखने जाओगे तो समस्या हो जाएगी जेल जाओगे और आप लाग कहते रहे जाओगे कि मैंने रेप नहीं करा मेरे पेरेंट्स से कुछ नहीं करा पुलेस आपको ह जिन्दगी मिट्टी में मिल जाएगी उमीद है इस जानकारी से कुछ ना कुछ आप सबक लेंगे जरूर कुछ ना कुछ आपको help करेगा motivate करेगा अगर ऐसा कुछ है तो ब्लीज वीडियो को like share subscribe करना मत भूलना और दूसरी चीज Facebook Instagram पर नहीं जुड़े हो तो वहां स्क्रिप्शन में थैंक यू